हमसे JEE होगा ही नहीं, तो इस वीडियो को आप मत देखिए। आप JEE को प्रिपेयर करो BOARDS के साथ, या आपसे BOARDS ही होगा, JEE नहीं होगी। कर सके मैम हमें इसी साल, इसी साल हमें आईआईटी के अंदर जाना है। जो BOARDS के पीवाईक्यूज है उसी चैप्टर के लगाने बैठ जाओ और चेक करो क्या वो BOARDS के पीवाईक्यूज आपको नहीं आ रहे। अगर आपको चैप्टर निपटाना है कि मुझे तो BOARDS के लिए चैप्टर निपटाना है, तो बेटा आपको बड़ी-बड़ी वीडियोस नहीं देखनी, आप उसके लिए तीन चार घंटे की जो भी वन शॉट वीडियोस है उससे आप प्रिपेयर कीजिए। BOARDS वालों, क्या JEE के एग्जाम को भूल चुके हो और भूल चुके हो आप आईआईटी के सपने को, और अब सोच रहे हो कि BOARDS निकल जाए वो ही बड़ी बात है और दोनों चीज एक साथ नहीं हो सकती, और अभी भी सोच रहे हो कि क्या ये चीज पॉसिबल है कि क्या JEE की प्रिपेयर करते हुए हम 75% भी बोर्ड में ले जाएं। अगर ये दो क्वेश्चन आपके माइंड में चल रहे हैं तभी आप इस वीडियो को देखो। और अगर आपको लगता है कि हमसे आईआईटी में नहीं जा सकते हम लोग, हमसे JEE होगा ही नहीं, तो इस वीडियो को आप मत देखिए। अब मैं बताती हूँ आपको ऐसा कैसे पॉसिबल है आप JEE के साथ साथ बोर्ड एग्जाम की preparation भी कर सकते हो। बेटा मैं आपको एक ही चीज बोलना चाहूंगी, अगर आपकी मंजिल तक पहुंचने का रास्ता अगर सेम है तो आप बिल्कुल अपनी मेहनत और एक फुल स्ट्रेटजी के साथ में आप उस मंजिल को अचीव कर सकते हो। ठीक है, अब प्रिपेयर करते हैं। अब सबसे पहली बात, क्या syllabus में कोई डिफरेंस है JEE और BOARDS में? इस क्वेश्चन का आंसर आपके लिए जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसी यही आपका बेस है कि आप JEE को प्रिपेयर करो BOARDS के साथ या आपसे BOARDS ही होगा, JEE नहीं होगी। तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ syllabus के बारे में। syllabus आपका केमिस्ट्री के syllabus की बात करती हूँ। तो बेटा केमिस्ट्री के syllabus की मैं वेटेज वाइज यहाँ पे चैप्टर वाइज आपको एक पूरा का पूरा एक करिकुलम लेके आई हूँ कि कैसे कैसे चैप्टर विद मार्क्स, कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आएगा आपके BOARDS एग्जाम के अंदर। और ये स्पेसिफिकली सीबीएसई को टारगेट कर रहा है, बट it doesn't mean कि ये आप अदर BOARDS वाले आप इसको नहीं देख सकते। बिल्कुल बेटा, एक दो चैप्टर्स हो सकते हैं, कुछ चैप्टर्स उनमें एडिशनल होंगे, बट मैं आपको बोलूं कोई भी BOARDS का बच्चा है, किसी भी BOARDS का बच्चा है, अगर इन चैप्टर्स को बड़े अच्छे से कर लेगा, बिल्कुल कॉन्फिडेंस से बोल सकती हूँ आपका 75% से अबो का जो क्राइटेरिया है वो पक्का आराम से अच्छे मार्क्स के साथ फुलफिल होगा। तो अगर मैं बात करूं आपके सॉल्यूशन वाले चैप्टर की, तो सॉल्यूशन वाला चैप्टर आपका सात मार्क्स का आ रहा है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री आपकी नाइन मार्क्स की आ रही है, केमिकल काइनेटिक्स आपकी सेवन मार्क्स की आ रही है, D and F block, coordination, haloalkanes, haloarenes, alcohol, phenol ether, Aldehyde, ketone, carboxylic acids, amines and biomolecules. Total हो गए 70 मार्क्स का आपका पेपर। तो मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए, क्या ये चैप्टर्स आपके JEE का सिलेबस नहीं है? एक ये क्वेश्चन अपने आप से पूछिए कि क्या ये मेरे JEE का सिलेबस नहीं है? अच्छा मैम JEE का सिलेबस है, but there is a much more difference between boards and JEE. बिल्कुल बेटा डिफरेंस है। डिफरेंस बेटा ये है कि जो JEE का एग्जाम होता है उसमें कुछ हम डेप्थ में हम स्टडी करते हैं चैप्टर्स को, लेकिन BOARDS के एग्जाम की अगर बात करते हैं तो वो थ्योरेटिकल बेस्ड होता है, हमें कॉन्सेप्ट को लिख के आना होता है थ्योरी में। लेकिन एक बात बताओ मुझे कि अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है, अगर आपने JEE की preparation की है, आपको पता है बेटा कि एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर इस तरीके से होगा और आपने जो कॉन्सेप्ट वहां लगाया है, आप BOARDS वाले में जब आपसे क्वेश्चन पूछेगा वहां भी वही कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन करना है। मतलब वहां पे आपको ऑप्शन को टिक करना होता है और BOARDS में आपको एक्सप्लेन करना होता है। ये चीजें आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हो, बस थोड़ा सा कॉन्फिडेंस चाहिए और कुछ चीजें हैं जो आपको एनालाइज करनी पड़ेगी। ये आपका केमिस्ट्री का सिलेबस है, आप इसको देख सकते हैं। उसके बाद ये आपका BOARDS का सिलेबस है फिजिक्स का, ये आपके फिजिक्स का सिलेबस है जिसके अंदर यूनिट वाइज मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन मैंने दिया हुआ है। उसके बाद आपका ये मैथ्स का सिलेबस है, आप इस मैथ्स के सिलेबस को देख सकते हैं। ये आपका मार्क्स वाइज बिल्कुल यूनिट वाइज डिस्ट्रीब्यूशन है चैप्टर्स का, ठीक है। अब मैं बात करती हूँ कि मैम ये कैसे पॉसिबल है, क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करें और कैसे हम पढ़ाई करें जिससे हम BOARDS के साथ साथ JEE की preparation भी कर सके। मैम हमें इसी साल, इसी साल हमें आईआईटी के अंदर जाना है। तो बेटा देखिए, सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहली चीज एक बात बताओ, आपका कोई भी JEE का चैप्टर खत्म होता है, JEE की आप preparation कर रहे हो, कोई भी चैप्टर आपका खत्म होता है, या जिस दिन आपके JEE के चैप्टर का टेस्ट होता है उसी दिन आपको सारे के सारे पीवाईक्यूज को गो थ्रू कर लेना है। जो BOARDS के पीवाईक्यूज है उसी चैप्टर के लगाने बैठ जाओ और चेक करो क्या वो BOARDS के पीवाईक्यूज आपको नहीं आ रहे। आप एक बार देखेंगे तो आपको लगेगा वो पीवाईक्यूज आपको आते हैं, बस आपको एक लिखने का तरीका देखना है। तो ये वाली प्रॉब्लम सबसे पहले आपको गो थ्रू करना है सारे पीवाईक्यूज को, और जो भी आपके कब करेंगे, जब आपका JEE का टेस्ट हो जाएगा या आपका JEE का चैप्टर कंप्लीशन होगा, आप उसको गो थ्रू करेंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे, पीवाईक्यूज को एनालाइज करेंगे। This is the major important thing. इससे आपको ये पता चलेगा कि जो BOARDS है वो BOARDS आपसे कौन से टॉपिक से मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछता है और किस टॉपिक से कितने ज्यादा वेटेज का क्वेश्चन पूछता है, कितने ज्यादा टॉपिक से क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है। ये सारी सारी चीजें आपको पीवाईक्यूज की एनालिसिस से पता चलेगी।
आप कम से कम पाँच से छह सालों के पीवाईक्यूज कर लीजिए, उससे पीछे वालों का टाइम है तो आप दस साल के, सात साल के जितने मर्जी उतने कर सकते हैं, but five to six years PYQs आपको करने हैं, ठीक है। उसके बाद अगर मान लो आपको कोई चैप्टर है, कोई चैप्टर आपको करना है, आपको JEE की preparation किया, आपको चैप्टर तो आता है, लेकिन हो सकता है किसी स्पेसिफिक टॉपिक के अंदर आपको प्रॉब्लम है, तो आपको पूरे चैप्टर की वीडियो नहीं देखनी BOARDS की, आप किसी स्पेसिफिक चैप्टर की वीडियो देखिए। या अगर आपको चैप्टर निपटाना है कि मुझे तो BOARDS के लिए चैप्टर निपटाना है, तो बेटा आपको बड़ी बड़ी वीडियोस नहीं देखनी, आप उसके लिए तीन चार घंटे की जो भी वन शॉट वीडियोस है उससे आप प्रिपेयर कीजिए, क्योंकि आपको ऑलरेडी JEE की प्रिपेयर किया है, चैप्टर तो आपने पढ़ा हुआ है, लेकिन आपको BOARDS के अकॉर्डिंग एक तीन चार घंटे का एक क्विक रिवीजन आपको मिल जाएगा, एक समरी टाइप से आपको मिल जाएगा, जिससे आप पेपर में बहुत अच्छा अटेम्प्ट करके आओगे। उसके बाद आपको क्या करना है, आपने कोई भी चैप्टर पढ़ लिया, दो घंटे का, एक घंटे का मैंने चैप्टर पढ़ लिया, ठीक है, वीडियो देख ली, उसके बाद उसको मुझे रिवाइज करना है या याद करना है, तो उसके लिए क्या करोगे आप, लिख लिख के याद करोगे क्या हुआ था, एसिडिक स्ट्रेंथ ये होती है, एसिड ये होता है, ये होता है, बायोमोलिक्यूल्स इतने टाइप के होते हैं, इतने टाइप के, आपको सब कुछ लिख लिख के रिवाइज करना है या लिख लिख के लर्न करना है। This is the best way. इससे आप लिखने का तरीका भी सीखेंगे और BOARDS में इसमें आपको बहुत ज्यादा हेल्प होने वाली है। उसके बाद हम बात करते हैं कितने आपको टेस्ट पेपर्स लगाने हैं। बेटा आपको एक मॉक टेस्ट नाम की चीज सुनी होगी, तो तीन से दो से तीन आपको सैंपल पेपर्स लगा लेने हैं, और वो सैंपल पेपर आप इस तरीके से लगाएंगे, मान लो आपका BOARDS का पेपर तीन घंटे का होता है, तो आप तीन घंटे का टाइम लेके बिल्कुल एक पूरा पीवाईक्यू हर सब्जेक्ट का लेके बैठ जाओ, सैंपल पेपर लेके बैठ जाओ, जैसे कि एक मॉक पेपर वाला एग्जाम होता है वैसे एनवायरनमेंट में आप बैठो और अपने पूरे पेपर को करो, उसके बाद उसको एनालाइज करो। इससे आपका time management अच्छा होगा और आपको लिखने में बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। बस ये चीजें आपको फॉलो करनी है। दूसरी बात, एक लास्ट चीज मैं बोलूं, बोलना चाहूंगी कि आपको जो स्टडी करनी है वो एक फिक्स टाइम टेबल के अकॉर्डिंग बनाओ। आपको बहुत सारे टाइम टेबल्स आप अपने अकॉर्डिंग टाइम टेबल बनाओ कि आपको कैसे टाइम मिलता है, मेरे को कैसे टाइम मिलता है, मैं कहाँ से दो घंटे तीन घंटे कहाँ से सेव कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, उसके अकॉर्डिंग अपना स्पेसिफिक टाइम टेबल बनाओ। उसके अलावा भी अगर आपको लगता है किसी और चीज़ की आपको इसमें हेल्प की नीड है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपकी पक्का हेल्प करूंगी। पूरी Motion फैमिली आपके साथ में है, ठीक है बेटा। ये स्ट्रेटेजी आप फॉलो करेंगे, पक्की बात है आप BOARDS में भी और JEE में भी कहीं हार नहीं मानोगे, बिल्कुल आप बहुत अच्छा करोगे। ऑल द बेस्ट बच्चों।
Motion है तो भरोसा है।